जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। हिंदी साहित्य की यहाँ पर अपनी जो 500 प्रश्नों की सीरीज चल रही है उसी का यह अगला पार्ट है, यानी कि दूसरा पार्ट है। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी सबसे पहले आपके यहाँ तक पहुंचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें। आखिरी में आपके लिए यह बताना है कि आपसे यहाँ पर पच्चीस क्वेश्चन यहाँ पर लाएंगे पर आपके हिंदी साहित्य के, तो आपको बताना है कि कितने क्वेश्चन आपसे सही बने हैं और कितने गलत बने हैं, तो आपके लिए कमेंट में जरूर बताना है। और वीडियो को सभी लोग लाइक कर लें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी सबसे पहले आपके यहाँ तक पहुंचे। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि रामायण महानाटक की रचयिता हैं। चार विकल्प हैं, जल्दी जल्दी से आप आंसर बताते जाएंगे और आखिरी में आप बताएंगे कि कितने क्वेश्चन आपसे सही बनी हैं। रामायण महानाटक की रचयिता हैं, तो क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर 26 से स्टार्ट हो रहा है, तो आपका यहाँ पर सही आंसर है क्या है राइट आंसर? प्राणचंद्र चौहान, यानी कि विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है अपना यहाँ पर क्या है अगला क्वेश्चन कि कबीर की भाषा को साधुक्कड़ी किसने कहा है? तो कबीर की भाषा को साधुक्कड़ी कहा है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, किसने कहा है यह आपके लिए बताना है। तो बताइए क्वेश्चन नंबर 27 का राइट आंसर क्या है। क्वेश्चन नंबर 27 है और आपका राइट आंसर है विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर राइट आंसर है। रामचंद्र शुक्ल आपका यहाँ पर राइट आंसर है। रामचंद्र शुक्ल जी ने कबीर की भाषा को क्या कहा है? साधुक्कड़ी। अगला क्वेश्चन है अपना कि कबीर की भाषा को पंचमील खिचड़ी किसने कहा है? क्वेश्चन नंबर 28 पूछा गया है, तो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है यह भी कि कबीर की भाषा को पंचमील खिचड़ी किसने कहा है? रामचंद्र शुक्ल, बाबू श्याम सुंदर दास या गिरेशन या नामवर सह, डॉक्टर नामवर सह। तो इस प्रकार आपका यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 28 का राइट आंसर है विकल्प नंबर क्या होगा राइट आंसर? विकल्प नंबर बी यानी कि बाबू श्याम सुंदर दास आपका यहाँ पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है आपका यहाँ पर कि निम्न में से कौन द्विवेदी युग का कवि नहीं है? यहाँ पर आपके लिए द्विवेदी युग का कवि नहीं है पूछा है यहाँ पर, तो कौन नहीं है आप बताइए। क्वेश्चन नंबर उनतीस का राइट आंसर क्या होगा? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, तो बताइए कौन नहीं है द्विवेदी युग के कवि। चार विकल्प आपके यहाँ पर उपलब्ध हैं और आपका राइट आंसर है विकल्प नंबर तीन यानी कि अंबिका दत्त व्यास। अंबिका दत्त व्यास जी जो है यह द्विवेदी युग के कवि नहीं है। अगला क्वेश्चन है अपने यहाँ पर क्या है अगला क्वेश्चन, अयोध्या से उपाध्याय हरिऔध की प्रथम रचना है, तो यहाँ पर आपके लिए हरिऔध जी की प्रथम रचना बताना है, कौन सी है इनकी प्रथम रचना। चार विकल्प आपके सामने दिए गए हैं, कृष्ण शतक या रसकलश, प्रिय प्रवास या वैदेही वनवास।
क्वेश्चन नंबर है अपना यहाँ पर तीस और इसका जो सही आंसर है क्वेश्चन नंबर तीस का क्या है राइट आंसर? विकल्प नंबर एक यानी कि कृष्ण शतक आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इकतीस है, आनंद अरुणोदय किसकी रचना है? आनंद अरुणोदय रचना बताना है जगमोहन सिंह, भारतेंदु, प्रेमघन, राधा कृष्ण दास। आनंद अरुणोदय किसकी रचना है? क्वेश्चन नंबर इकतीस का सही आंसर है विकल्प नंबर सी यानी कि प्रेमघन आपका राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है कि भारतेंदु की कविता की सबसे बड़ी विशेषता क्या है? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है यह आपके लिए यहाँ पर बताना है, तो बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। भारतेंदु की कविता की सबसे बड़ी विशेषता है। क्वेश्चन नंबर है आपका बत्तीस का राइट आंसर है विकल्प नंबर क्या होगा राइट आंसर? विकल्प नंबर सी आपका सही आंसर है, व्यंग द्वारा अंग्रेजी शासन की निंदा, यह आपका विकल्प नंबर सी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन पूछा गया है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर तैतीस, कामायनी में श्रद्धा किसका प्रतीक है? श्रद्धा बताना है, कामायनी जो है, है इसमें श्रद्धा किसका प्रतीक है यह बताना है कामायनी में। तो मन का, बुद्धि का, हृदय का या इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर है आपका तैतीस और तैतीस का राइट आंसर होगा क्या होगा राइट आंसर क्वेश्चन नंबर तैतीस का विकल्प नंबर सी यानी कि कामायनी में श्रद्धा किसका प्रतीक है? हृदय का। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर तैतीस ही है, क्या है इसका राइट आंसर कि हिंदी में स्वच्छंद छंद के प्रथम प्रयोक्ता हैं तो कौन है? इसका राइट आंसर बताइए क्वेश्चन नंबर तैतीस का क्या होगा सही आंसर? तो यहाँ पर सही आंसर है आपका क्या है राइट आंसर? आपका राइट आंसर है विकल्प नंबर बी यानी कि निराला आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है यहाँ पर, छायावादी का, का छायावादी काव्य का रुद्र किसे कहा जाता है? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, छायावादी का रुद्र किसको कहा जाता है? महादेवी वर्मा या पंत या प्रसाद या निराला। क्वेश्चन नंबर है अपने यहाँ पर चौंतीस और चौंतीस का राइट आंसर बताना है, छायावादी काव्य का रुद्र किसे कहते हैं या कहा जाता है? तो आपका सही आंसर होगा विकल्प नंबर यहाँ पर डी राइट आंसर है निराला। निराला आपका सही आंसर है। और अगला क्वेश्चन है, क्या है अगला क्वेश्चन? लोकायतन किस प्रकार की रचना है? लोकायतन किस प्रकार की रचना है? चंपू काव्य, मुक्तक काव्य, प्रबंध काव्य, गीति नाट्य। तो क्वेश्चन नंबर पैंतीस का राइट आंसर बताना है, लोकायतन किस प्रकार की रचना है? आपका सही आंसर है विकल्प नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर है प्रबंध काव्य। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छत्तीस, आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी ने छायावाद का जनक किसे माना है? तो छायावाद का जनक माना है किसे माना है, किसने? नंद नंद दुलारे जी ने किसको माना है, यह आपके लिए बताना है। तो क्वेश्चन नंबर 36 का राइट आंसर है, क्या है राइट आंसर? विकल्प नंबर डी सुमित्रा नंदन पंत आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, छायावाद को चित्र भाषा शैली किसने कहा है? क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, बहुत ही महत्वपूर्ण यह आपका क्वेश्चन है और इसका सही आंसर आपके लिए बताना है क्वेश्चन नंबर सैंतीस का, और सैंतीस का राइट आंसर है विकल्प नंबर बी आपका राइट आंसर है। छायावाद को चित्र भाषा शैली, चित्र भाषा शैली किसने कहा है? रामचंद्र शुक्ल जी ने। अगला क्वेश्चन है कि जगन्नाथ दास रत्नाकर किस उपनाम से उर्दू में कविता लिखती थी? तो उर्दू में कविता लिखते थे कौन? जगन्नाथ दास रत्नाकर जी किस उपनाम से लिखते थे? तो यह आपके लिए बताना है। तो नवाब राय, जकी या रत्नाकर या वैद्यनाथ। तो क्वेश्चन नंबर है अड़तीस का राइट आंसर यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और जकी आपका यहाँ पर सही आंसर है। जकी नाम से उर्दू में कविताएं लिखते थे रत्नाकर जी। अगला क्वेश्चन है, हिंदी का प्रथम सूफी कवि कौन है? तो हिंदी के प्रथम सूफी कवि बताना है यहाँ पर, जायसी या मुल्ला दाऊद, नूर मोहम्मद या मुल्ला वजही। तो इस प्रकार चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर उनतालीस। उनतालीस का राइट आंसर है आपका विकल्प नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर है मुल्ला दाऊद। मुल्ला दाऊद हिंदी का प्रथम सूफी कवि मानी जाती हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चालीस, क्या है कि श्री गुरु ग्रंथ साहिब का संकलन किसने किया है? तो श्री गुरु ग्रंथ साहिब का संकलन किसने किया है यह आपके लिए बताना है। गुरु नानक देव, गुरु अर्जुन देव, गुरु गोविंद सिंह, गुरु हरगोविंद सिंह देव। तो इस प्रकार चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर चालीस का राइट आंसर है आपका विकल्प नंबर बी यानी कि गुरु अर्जुन देव। विकल्प नंबर बी जिन्होंने बताया है उनका राइट आंसर है। और जिन्होंने भी अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो एक बार वीडियो को लाइक अवश्य कर लें सभी लोग। और अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इकतालीस, लखनऊ में प्रगतिशील लेखक संघ के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? क्वेश्चन नंबर है इकतालीस और इकतालीस का राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर है प्रेमचंद। विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, खरोष्टी लिपि की उत्पत्ति किससे हुई है? क्वेश्चन नंबर बयालीस का राइट आंसर बताना है। खरोष्टी लिपि की जो उत्पत्ति हुई है यह किससे हुई है? तो आपका सही आंसर क्या है? चित्रलिपि, ब्राही, सामी या अरमेइक। तो विकल्प नंबर डी आपका सही आंसर है, अरमेइक आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, अंतस्थ व्यंजनों की संख्या कितनी है? क्वेश्चन नंबर तैतालीस बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अंतस्थ व्यंजनों की संख्या बताना है। चार, पांच, छह, सात, चार विकल्प भी उपलब्ध हैं आपके सामने। क्वेश्चन नंबर तैतालीस, अंतस्थ व्यंजनों की संख्या है कितनी है? चार। विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर राइट आंसर है।
अगला क्वेश्चन है कि मानक हिंदी से क्या तात्पर्य है? तो यहाँ पर आपसे मानक हिंदी से तात्पर्य बताना है, क्या तात्पर्य है? साहित्यिक पुस्तकों की भाषा, साधारण बोलचाल की भाषा, केवल पढ़ाई लिखाई की भाषा, शिष्ट और सुशिक्षित लोगों की भाषा। क्वेश्चन नंबर चवालीस का सही आंसर है विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा कि साहित्यिक पुस्तकों की भाषा, विकल्प नंबर एक राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है कि क्या है, मेवाती किस भाषा उपभाषा वर्ग की बोली है? यहाँ पर उपभाषा वर्ग की बोली है और यह विकल्प आपके लिए दिख गया है। क्या है? राजस्थानी हिंदी, विकल्प नंबर बी आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है कि संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन में किस विषय का वर्णन है? तो वह विषय बताना है जिसका वर्णन है अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन में किस विषय का वर्णन है। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर छियालीस और आपका राइट आंसर है विकल्प नंबर क्या होगा राइट आंसर? विकल्प नंबर सी आपका राइट आंसर है, हिंदी के विकास के लिए निर्देश। अगला क्वेश्चन है क्या है, ग्वालियर की बोली है। तो ग्वालियर जो है यह मध्य प्रदेश में आता है, ग्वालियर एक जिला है और इसकी यहाँ की बोली है बुंदेली, ब्रजभाषा, कन्नौजी, खड़ी बोली। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है और सैंतालीस का राइट आंसर है विकल्प नंबर ए यानी कि बुंदेली आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 48 है, अपभ्रंश को पुरानी हिंदी किसने कहा है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अपभ्रंश को पुरानी हिंदी कहा है किसने कहा है? जल्दी से बता दीजिए। रामचंद्र शुक्ल या चंद्रधर शर्मा गुलेरी, भारतेंदु ग्रियर्सन। क्वेश्चन नंबर 48 का राइट आंसर होगा आपका यहाँ पर विकल्प नंबर क्या है राइट आंसर? विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर है, चंद्रधर शर्मा गुलेरी। अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पर देख लेते हैं। तो अगला क्वेश्चन क्या है कि संविधान की आठवीं अनुसूची में कौन सी भाषा शामिल नहीं है? आपको क्वेश्चन को बड़े ध्यान से पढ़ना है क्योंकि यहाँ पर नहीं पूछा है। संविधान की आठवीं अनुसूची जो है इसमें कौन सी भाषा शामिल नहीं है? बोडो, मैथिली, भोजपुरी, डोंगरी। क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर उनचास और उनचास का सही आंसर है भोजपुरी। विकल्प नंबर सी जिन्होंने बताया है उनका राइट आंसर यहाँ पर है। और यह है आपका आज का आखिरी प्रश्न क्या है कि मालती माधव किसकी रचना है? क्वेश्चन नंबर है पचास आपका और इसका मालती माधव जो रचना है इसके रचनाकार बताना है भवभूति या श्रीहर्ष दंडी या भार, भारवी। तो इस प्रकार क्वेश्चन नंबर पचास का सही आंसर है क्या है यहाँ पर आपका भवभूति, आपका विकल्प नंबर एक यहाँ पर राइट आंसर है। भवभूति जिन्होंने भी बताया उनका राइट आंसर है।
तो इस प्रकार आज के ये जो है 25 क्वेश्चन थे, ये तो यह अपना भाग दो था जो अपने 500 प्रश्न की जो सीरीज चल रही हिंदी साहित्य के बहुत ही महत्वपूर्ण इसमें आपके क्वेश्चन है। तो कैसा लगा यह वीडियो और कितने क्वेश्चन आपसे सही हुए हैं यहाँ पर कमेंट में जरूर बताएं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक सबसे पहले पहुंचे। और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी लोगों के लिए धन्यवाद। जय हिंद।